Hello everyone, this is Swati. So पिछली वीडियो मैंने बनाया था टीचर्स डे के ऊपर, जो टीचर्स के बेस पे था, टीचर्स कैसे तो आपके लाइफ में इंपॉर्टेंस रखते हैं उस बेस पे था। और आज का जो ये वीडियो है उसका टॉपिक है aajadi ka Amrut mahatsav. ये जो टॉपिक है आजकल बहुत ज़्यादा फेमस चल रहा है, कहीं पे भी ऐसे लिखना हो, speech लिखना हो, speech बोलना हो, तो ये जो टॉपिक है आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है। अभी मैं हाल ही में एक कॉम्पिटिशन में गई थी और वहाँ पे ये जो टॉपिक था वो आया था, इसलिए मैंने ये जो वीडियो है वो मैं इसी टॉपिक के ऊपर बना रही हूँ, aajadi ka Amrut mahatsav. आज़ादी, तो आज़ादी के बारे में तो हमें पता है कि आज़ादी क्या है, ठीक है। आज फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से जो हम सीखते आ रहे हैं कि आज़ादी क्या है, आज़ादी हमें कैसे मिली, तो आज़ादी कोई नॉर्मल चीज़ तो नहीं है कि हमें ऐसे ही मिल गई, ठीक है। आज़ादी तो बहुत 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 जितने भी मैं बहुत लगा लूँ, जो उसके हार्डवर्क है, जो उसके पीछे सेक्रीफाइसेस है लोगों के, वो कम है, ठीक है। तो आज़ादी वैसे ही नहीं मिली। आज़ादी आज़ादी का जो अमृत महोत्सव है वो स्टार्ट हुआ था twelfth March twenty twenty one में, और ये स्टार्ट इसलिए हुआ था, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने स्टार्ट किया था, और हमारे इंडिया का और हमारे गुजरात का जो ये कैबिनेट का जो हमारे गुजरात का जो कैबिनेट है उन्होंने इस चीज़ का इस चीज़ को स्टार्ट किया था। और ये स्टार्ट इसलिए हुआ था ताकि लो जो बच्चे आजकल के जो बच्चे हैं वो आज़ादी को सिर्फ स्टोरी समझते हैं, वो ये मतलब उनको ये नहीं लगता है, हम तो चलो ठीक है फिर भी बड़े हैं, हमने हिस्ट्री पढ़ी है, हिस्ट्री जानी है, तो हम समझ सकते हैं कि सेक्रीफाइसेस, हार्ड वर्क कितना लगा हुआ था, कितना एफर्ट लगा था हमारी आज़ादी में। लेकिन जो आज जो बच्चे पैदा हुए हैं, ठीक है, मतलब जो अभी के बच्चे हैं, जो भी यंग जनरेशन है, जो और जो ये हमसे जो छोटी जनरेशन है, वो आज़ादी को जस्ट हिस्ट्री के पन्ने में पढ़ के भूल जा रहे हैं। वो ये नहीं समझ रहे कि उसके पीछे कितना एफर्ट, कितना हार्ड वर्क और कितने ज़्यादा सेक्रीफाइसेस लगे हैं। उन्हें जस्ट ये स्टोरी लग रही है, कोई रियल घटना उन्हें नहीं लगती। तो बस इसी चीज़ को रियल बनाने, इसी चीज़ को उनके सामने रियल बताने के लिए aajadi ka Amrut mahatsav स्टार्ट हुआ था, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स में आज़ाद आज़ादी के बारे में या तो फिर speech कॉम्पिटिशन्स होते थे, या तो ड्रामा दिखाया जाता है, या तो बच्चों को रेडी किया जाता है, उन्हें सब कुछ बताया जाता है आज़ादी के बारे में। और ये जो aajadi ka Amrut mahatsav है वो अगले साल तक, I mean twenty twenty two तक चलने वाला है। आज़ादी और फिफ्टींथ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन के सेवेंटी फाइव वीक्स पहले ये शुरू किया गया था, क्योंकि अब हमारा सेवेंटी फिफ्थ ईयर चल रहा है इंडिपेंडेंस का, ठीक है। लेकिन आज भी अगर अब भी मैं थोड़ा आज़ादी के उसमें बोलूँ, पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँ, तो जो भी जो आज़ादी हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल और जब महात्मा गांधी ये लोग चाहते थे, आज वो आज़ादी नहीं है, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल चाहते थे देश में एकता हो, देश में एकता हो, लेकिन आज भी देश में उतनी एकता नहीं है जितनी होनी चाहिए। हाँ, उन्होंने पाँच सौ बासठ प्रोविंसेस को एक तो कर दिया, लेकिन आज भी उतनी एकता हमारे भारत देश में नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पढ़ लिख के दूसरी कंट्री चले जाते हैं, पढ़ जॉब करने चले जाते हैं, और जो इंडिया का जो ग्रोथ लेवल होता है वो यहाँ पे रुक जाता है। जो ग्रोथ उनको इंडिया में करनी चाहिए वो ग्रोथ जाके वो दूसरी कंट्रीज पे कर रहे हैं। हाँ, मैं उन लोग को रॉन्ग नहीं बोल रही हूँ, अपना अपना जो काम होता है वो सब करते हैं बाहर जाके सब, लेकिन जो ग्रोथ हमारे इंडिया का, वहीं पे हमारे इंडिया का ग्रोथ रुक जाता है, और ये बात सोचनी चाहिए। एपी एपीजे अब्दुल कलाम को भी बाहर से ऑफर आया था नासा का, अमेरिका का ऑफर था। उन्होंने अमेरिका के जो अमेरिका का नासा का जो जो प्रेसिडेंट था उसने कहा था कि मैं आपको पाँच गुना ज़्यादा फीस दूंगा इंडिया के मुकाबले, बट उन्होंने मना कर दिया, नहीं मैं अपनी इंडिया के लिए काम करूंगा, अपनी इंडिया के लिए, जस्ट फॉर my India. और वहीं और अगर वो वहाँ पे अगर उन्होंने नासा ज्वाइन कर लिया होता तो शायद आज हमारी कंट्री में इसरो नहीं होता, और अगर इसरो नहीं होता तो हम एक भी मिसाइल लॉन्च करने के लायक नहीं होते, ठीक है। तो ये जितनी भी चीज़ें जो जितने भी महान लोग, लीडर्स लोग करके गए हैं, कहीं ना कहीं पीछे हट रही है। आज हमारे इंडिया में इतनी ज़्यादा कल्चरल चीज़ें, हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, इतनी सारी कल्चरल हिस्टोरिकल चीज़ें हैं जिन्हें आज अगर हम याद करें तो जो हमारा इतिहास के पन्नों को, आज़ादी के पन्नों को अगर घुमाएंगे तो जलियांवाला बाग में क्या है, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, इन तीनों को फांसी हुई सिर्फ देश के लिए उन्होंने। तो आज जो इंडियन की जो युवा पीढ़ी है वो देश के लिए कम लेकिन अपने बारे में ज़्यादा सोच, थिंक फॉर कंट्री, देश के लिए सोचेंगे ना, देश के लिए सोचेंगे तभी हमारा देश भी आगे बढ़ेंगे, हम खुद आगे बढ़ेंगे, और वही सही मायनों में आज़ादी होगी। कहीं ना कहीं लड़कियों को आज भी पीछे छोड़ देते हैं कि नहीं ये गर्ल कुछ कर नहीं पाएगी, लेकिन आज़ादी के पन्नों को अगर थोड़ा घुमा के देखें ना तो लड़कियों ने बहुत बड़ा योगदान दिया है, ठीक है। लड़कियों का जो योगदान है बिल्कुल भी कम नहीं है। रानी लक्ष्मीबाई की बुक ले लो, पढ़ लो। सिर्फ रानी लक्ष्मीबाई नहीं, ऐसी बहुत सारी लेडीज हैं आज़ादी, सिर्फ आज़ादी में ही नहीं, देश के बहुत बड़े बड़े कामों में रानी लक्ष्मीबाई का बहुत बड़ा योगदान रहा। इंदिरा गांधी एक ऐसी लेडी हैं जो आज तक की सबसे सफल प्रधानमंत्री मानी जाती हैं, ठीक है। तो जो आज़ादी है वो यूं ही नहीं मिली है, और आज और जो हमारा भारत देश आज कर रहा है, जो हमारा भारत देश आज कहीं ना कहीं जो ये युवा पीढ़ी जो है, ये जो यंग पीढ़ी है, वो कहीं ना कहीं वो अपना काम आज़ादी के प्रति काम करने से पीछे हट रही है। देश के लिए करना है, देश के लिए आगे बढ़ना है। मेरा जो आज का वीडियो था उसका मिशन यही था कि बस जो यंग जनरेशन आज़ादी के बारे में समझ पाए। मैंने इसमें ज़्यादा आज़ादी के बारे में नहीं बोला है, बट आज की जो प्रॉब्लम है देश में उसी के बारे में थोड़ा बहुत बोला है। सो प्लीज़ अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना माय मेरा चैनल, और यहाँ पे इसी तरह के वीडियोस आपको नए नए टॉपिक्स के ऊपर देखने को मिलेंगे। Okay, so thank you and keep learning until the next video, keep understanding new things and go do well for your nation and for yourself. Okay, thank you.